पर्माणू यानि एटम के चैप्टर से सम्मधित कुछ आंकित प्रश्ण देखेंगे यदि तांबे जैड थर्टीटू मतलब पर्माणू कर्मांक 32 है के पर्माणू से 1.6 गुणा दसकी खाथ नो सेंटीमीटर पर सेकिंड वेग से पर किरनित अलफा कन हो तो पर्माणू के नाभिक के अर्ध व्यास का परिकलन कीजिए अर्ध व्यास मतलब त्रज्या ये है तांबे का पर्माणू पर्माण कर्मांक Z है तो प्रोटॉन की संख्या Z हो गई और नाभिक का धनावेश Z इंटू E प्लस का हो गया अलफा कन पर किरनित हो मतलब अलफा कन इधर से आया इसका चार्ज प्लस का था प्लस 2E था जब यहाँ से ऐसे आयेगा तो प्लस-प्लस से प्रतिकर्शित होगा यानि ये इसके कलोज कहां तक आ सकता है ठीक यहां तक आ सकता है यहां तक आने का मतलब इसके जो निकटतम दूरी होगी वो आर जिरो होगी और यही इस नाभिक के त्रज्या होगी और ये जैसे ही यहाँ आएगा इसकी गती जूर्जा इन दोनों आवेश की स्थिती जूर्जा में बदल चुकी होगी जिस वेग से यहाँ आया है उसी वेग से वापस अटेगा ध्यान देने की आवशक्ता है कि एलफा कंड के नाभिक के निकटतम पहुँचने की दूरी यदि आर जीरो हो तब इसकी गती जूर्जा इन दोनों आवेशों की स्थिती जूर्जा के बराबर हो जाएगी यह कॉंसेप्ट अगर आपको किलियर है तो आपकी प्रस्न आसानी से हो जाएगा यहाँ यही लिखा गया है अलफा कंड की गती जूर्जा एक बटे दो m v square m alpha v alpha पहचान के लिए लिख दे गये हैं बराबर दो आवेश एक दूसरे से आर्ट जूरी पर हो तो इस्थिती जूर्जा 1 upon 4 5 epsilon 0 q1 q2 बटे आर होती है q1 यह चार्ज है प्लस जैडी q2 प्लस 2 है निकटतम पहुँचने की दूरी r0 इसी के साथ में अब देखो यहाँ से बहुत आसानी से निकल जाएगा r0 का मान calculate करना है तो r0 इधर आ गया यह इधर चलाएगा तो r0 बराबर 1 upon 4 5 epsilon 0 2 z e square बटे 1 by 2 m alpha v alpha square इस सम्मान दिये हुए हैं alpha particle helium के नाभीक होते हैं प्लस 2 इकाई आवेश होता है और 4 इकाई दरुमान होता है यह आपको पता होना चाहिए 4 इकाई दरुमान मतलब 4 गुणा 1.67 गुणा 10 कीखाथ माइनस 27 किलोग्राम बस value रखेंगे और यह calculate करके आ जाएगा इसी में एक बात ये भी देखिए कि अगर कहा जाए कि एक alpha particle को V voltage तक त्वरित किया गया है V voltage तक त्वरित करेंगे तो उसकी kinetic energy 2E into V हो जाएगी alpha करन V voltage तक त्वरित हो तो V voltage तक त्वरित होने के लिए Q always को V विभांतर तक त्वरित करेंगे तो उसकी energy Q into V होती है तो 2 alpha ये alpha particle है तो इसका charge plus 2E हो गया तो 2E into V इतने voltage तक त्वरित होगा तो ये energy हो गई और अब इसके कितने नजदीक पहुचेगा ये energy potential energy के बराबर हो जानी चाहिए potential energy मतलब वो ही 1 upon 4 5 epsilon 0 Q1 Q2 बटे R तो अगर यानि 2EV बराबर ये करेंगे और यहां से R0 का मान आसाइनी से निकाला जा सकता है 2EV धर आजाएगा R0 धर चला जाएगा तो R0 बराबर 1 upon 4 5 epsilon 0 ZE 2E upon 2EV 2ZE square बटे 2EV इन सब के हम मान रख सकते हैं 9 गुना 10 की हाथ 9 Z 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा E से square जी कैंसिल हो गया यह लेक्टोन का वी समझानते हैं और इसे calculate करेंगे तो इसका मान 14.4 Z upon V इतने एंग्स्टोन आ रहा है इन सवालों को अच्छी तरह से करके देख लें और ऐसी value याद भी रख लेते हैं क्योंकि आम तोर पर नाभिक से टकराने के लिए alpha particle ही भी जा जाता है चुकि वो positive chart है वो उसी से प्रतिकर्शित होकर वापस में परकेनित होकर वापस आएगा तो 14.4 Z upon V ये calculate करके देख लें सीधे भी याद रखा जा सकता है एक और आंकिक प्रश्ण है 10 million electron volt गती जूर्जा का एक alpha कर्ण एक इस्थिर बिंदु नाभिक Z बराबर 50 की ओर जा रहा है पहले सवाल कीता रही है उसके निकटतम पहुँचने की दूरी ग्याद कीजिए निकटतम पहुँचने की दूरी वही R0 होगी 10 million electron volt गती जूर्जा का है यनि गती जूर्जा लेकर आया है टकराएगा गती जूर्जा इस्थित जूर्जा में बदल जाएगी ये concept महत्पून है बस जैसा कि उपर हमने ये calculate किया था इसी तरीके से सीधे मान रख सकते है 14.4 Z upon V 50 दिया हुआ है और ये लिखा है 10 million electron volt 10 million 10 की 8 6 volt इतना हो जाएगा क्योंकि 10 million electron volt गती जूर्जा का मतलब ये है के 10 million volt तक त्वरित किया गया है आवेश को 10 million volt तक अगर त्वरित करेंगे तो इसके एनरजी 10 million electron volt हो जाएगी ये electron volt जैसे की मात्रफ होता है कि electron को V voltage तक त्वरित करेंगे तो उसके एनरजी E into V Joule होती है और V electron volt होती है ये चोटी चोटी सी बात है इस आधार पर आधार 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 आंकिक प्रश्च जरूर आता है कोई ने कोई बस value रखेंगे और इसका मान आसानी से आ जाएगा एक और आंकिक प्रस्ण देखेंगे हाइडोजन स्पेक्ट्रम के लिए H एलफा का मान ज्यात कीजिए H एलफा ये बामर स्रेणी में होती है द्रश छेतर में पड़ती है जब इलेक्ट्रोन किसी भी उचे उरजास्तर से चल कर सीधे एन बराबर दो में आता है दो नमबर की स्रेणी है ने बामर स्रेणी एक नमबर की लाइमन होती है दो नमबर की बामर होती है फिर पास्चन ब्रेकिट और फुन तीन चार और पास्चन नमबर की करमशे होती है यानि हाइडोजन का उत्सर्जन spectrum आपको clear होना चाहिए अगर वो clear है तो देखो ये बहुत आसान है H alpha 3 से 2 में आएगा तो H alpha काउट सर्जन होगा इसे हम ऐसे निकाल सकते हैं सीधे क्योंकि N वे उर्जास्तर की उर्जा minus 13.6 upon N square general formula होता है minus 13.6 Z square और Z का मान hydrogen के लिए एक होता है तो N 3 में से 2 E2 minus E3 minus E2 और ये calculate करेंगे तो ये आजाएगा इतने electron volt ये energy का difference आया है उर्जा का अंतर ये है और यहां से हम सीधा एक formula है पहले बताय गिया था ये delta E बराबर hc upon lambda hc के मान रखकर जब निकाला जाता है तो ये आता है 1,2,3,4,5 इसको याद रख सकते हैं 1,2,3,7,5 upon delta E electron volt मात रखका ये होता है बस मान रखेंगे electron volt में उर्जा का difference आया है और lambda का मान E हो गया इसका मतलब hydrogen spectrum के लिए h alpha का मान 6551 angstrom है इसे ऐसे भी कर सकते हैं 1 upon lambda बराबर 1 बटे 2 का वर्ग माइनस 1 बटे 3 का वर्ग 3 क्योंकि 3 में से 2 में आया है ये हो गया r की value 1.098 गुना दसकी हट 7 होती है ये पता होना चाहिए वैसे paper में दिया रहता है और यहाँ से calculate करेंगे तो यह आएगा देखे इस मान में इस मान में थोड़ा सा अंतर आ रहा है लेकिन calculation की द्रस्टी से ये दोनों ठीक माने जाएंगे एक और हम की प्रस्ण है hydrogen परमानू के बहर model में electron की तीसरी कक्षा की त्रिज्या ज्याद कीजिए टीसरी कक्षा की त्रिज्या बहर model में rn का मान हमने निकाला था derivation ये फुत्र भी याद रखना चाहिए epsilon 0 h square n square upon pi m z e square ये formula भी याद रखना चाहिए derivation की द्रस्टी से और इसमें rn समन पाती n square होता है अब चुकि r1 कह लिजे r0 कह लिजे बहुर रेडियसी से कहते है r1 पहली कक्षा की तरज्या hydrogen परमाणू की सबसे छोटी कक्षा है 0.53 ang strong ये मान भी पता होना चाहिए तो r3 3 का वर्ग आ जाएगा rn समन पाती n square है न तो तीसरी कक्षा की निकालनी है तो 3 का वर्ग ये हो जाएगा अच्छी तरीके से इन अंकिक प्रश्णों को तयार करें इसी तरह के और जो अंकिक प्रश्ण आपकी बुक में हो उन सब को भी solve करने का प्रियास करें अच्छी अंकिक प्रश्ण है